हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Ps Art यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है लीना जैन। आज का हमारा टॉपिक है W3 total cache plugin tutorial। तो आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि W3 total cache plugin को कैसे इंस्टॉल करते हैं और उसका यूज कैसे किया जाता है। और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक वेब होस्टिंग का डिस्काउंट लिंक मिलेगा, जहां से परचेस करने पर आपको मिलेगा टोटल 80% का डिस्काउंट। तो डायरेक्टली जाके परचेस कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मैं नेक्स्ट कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो अब हम आ गए हमारे लैपटॉप स्क्रीन में और आज के इस वीडियो में हम सीखने जा रहे हैं W3 total cache को कैसे इंस्टॉल करते हैं और कैसे उसका पूरा सेटिंग किया जाता है, कैसे उसका पूरा यूसेज रहता है, तो इस चीज को हम समझेंगे। अब गाइस नॉर्मली जब बात कर रहे हैं इस नाम से जो आपको समझ में आता है वो है कि W3 total cache एक कैशे प्लगइन है। डेफिनेटली ये कैशे प्लगइन ही है, लेकिन कैशे प्लगइन्स के लिस्ट में जो सबसे टॉप पे जो नाम आता है वो है W3 total cache, ठीक है। और आज के डेट में इसके अंदर और भी बहुत सारे फीचर्स हैं जिसके बारे में हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। लेकिन इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको दो चीजें बताना चाहता हूं जो आपको फ्यूचर में जब तक आप वर्डप्रेस पे काम करते आएंगे, जब भी आप वेबसाइट्स पे काम करेंगे, ई कॉमर्स वेबसाइट बनाना होगा, आपको ब्लॉग बनाना होगा, चाहे कुछ भी करना होगा, ये दो चीजें आपके बहुत काम आने वाली है। पहली चीज, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक डिस्काउंट लिंक मिलेगा वेब होस्टिंग का, जो कि वर्पेक्स है। मैं खुद भी अपना ये जो वेबसाइट आपके सामने आप देख रहे हो, अपना ब्लॉग थ्री सिक्सटी डॉट कॉम, ठीक है, ये जो होस्टिंग है ये मैंने खुद ने भी वर्पेक्स से लिया हुआ है, ठीक है। आप देख सकते हो ये वर्पेक्स का पैनल है जहां पर आप देख सकते हो अपना ब्लॉग थ्री सिक्सटी डॉट कॉम, तो मैंने भी यहाँ से लिया हुआ और इसी पे हम आज काम करने वाले हैं, ठीक है। अभी फिलहाल वैसे तो हमारे डिस्काउंट लिंक के थ्रू आपको 90% का डिस्काउंट मिल रहा है, लेकिन जो प्राइस है उसमें अभी आपको 67% का और डिस्काउंट देखने को मिलेगा, ठीक है। आप साइट ओपन करेंगे और आपको वहां पर डिस्काउंट दिख जाएगा और एक प्रोमो कोड भी मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, जिसके बाद आपका डिस्काउंट और भी ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो अभी आप उसका यूज कर सकते हैं क्योंकि ब्लैक फ्राइडे सेल चल रहा है, तो ये जो प्रोमो कोड है ये अभी ही काम करेगा जब तक ब्लैक फ्राइडे सेल चल रहा है, और उसके बाद हमारे लिंक के थ्रू आपको जो नॉर्मली 90% डिस्काउंट मिलता है वो आपको मिलेगा ही। अभी और एडिशनल डिस्काउंट आपको मिल रहा है, ठीक है। कैसे खरीदते हैं अगर ये आपको नहीं पता है तो यहाँ पर मैंने यूट्यूब पे एक वीडियो बनाया, how to buy web hosting from Verpex. आप इसे सर्च करोगे आपको ये वाला वीडियो मिलेगा हमारा, जिससे 5400 व्यू है। इस वीडियो के अंदर जब मैंने होस्टिंग परचेस की थी ब्रॉन्ज प्लान, ठीक है, तो मुझे 33 डॉलर देना पड़ा था, ठीक है, एक साल के लिए। अभी अगर आप परचेस करोगे तो आपको 25 डॉलर ही देना पड़ेगा और ज्यादा डिस्काउंट हो गया, ठीक है। तो चलिए अब इन दोनों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा जो आप अभी देख रहे हो W3 total cache वाला, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको डिस्काउंट लिंक मिल जाएगा। और ये जो वीडियो आप देख रहे हो सामने आपके, 5400 व्यू है जिसपे, इस पर भी आपको डिस्काउंट लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो आप इनमें से कोई भी वीडियो देख सकते हो। अब दूसरी चीज है, अगर आपको कोई भी प्रीमियम थीम या प्लगइन चाहिए, ठीक है, लाइफ टाइम के लिए और अनलिमिटेड वेबसाइट्स के लिए, और वो भी बहुत कम प्राइस में, यानी कि अगर तीन हजार रुपए की चीज आपको यहाँ पे तीन सौ रुपए मिल जाए, यानी कि नाइन्टी परसेंट डिस्काउंट के साथ आपको इस साइट में मिल जाता है। और इस साइट का भी जो डिस्काउंट लिंक है वो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करो, वहां पे जाके परचेस कर सकते हो। आपको यहाँ पे thirty five thousand five hundred से भी ज्यादा Premium Themes Plugins मिलेंगे, सिर्फ वर्डप्रेस के ही नहीं सभी प्लेटफॉर्म के, ठीक है। आपको यहाँ पे किसी प्लेटफॉर्म का चाहिए होगा, जैसे वर्डप्रेस हुआ, वूकॉमर्स, आप चाहो तो ड्रूपाल, मैजेंटो, जूमला, HTML, Elementor के टेम्पलेट, सब कुछ मिलेगा आपको यहाँ पे साइट पे। तो आपको जो भी लेना है आप ले सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए अब सबसे पहले हम जाएंगे प्लगइन्स में और ऐड न्यू प्लगइन पे हम क्लिक कर लेंगे, ठीक है। और यहां पर हम लिख देंगे W3 total cache है, पूरा लिखने की जरूरत नहीं है, ये बहुत पॉपुलर प्लगइन है और वन मिलियन से भी ज्यादा इसके इंस्टॉलेशन है, जो कि एक बहुत ही अच्छा मतलब आपको बताता है कि कितने सारे लोग इसको यूज कर रहे हैं, है ना। तो एसईओ के प्रोस्पेक्टिव से देखा जाए या फिर हम वेबसाइट की ऑप्टिमाइजेशन, सीडीएन, सारी चीजें आपको यहाँ पे मिलती है, ठीक है। तो हम इसको इंस्टॉल कर लेंगे और इसको हम एक्टिवेट कर देंगे। और इसके बाद जो अगला वीडियो आने वाला है वो WP फास्टेस्ट कैशे पे आने वाला है, ठीक है। तो उस, उस वीडियो का भी लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वो वाला वीडियो भी देख सकते हो। फिर आपको भले अगर W3 total cache use करना है तो वो कर सकते हो, नहीं तो आप WP फास्टेस्ट कैशे भी यूज कर सकते हो, दोनों के वीडियो आप मिल जाएंगे आपको, ठीक है। तो मैंने इसको एक्टिवेट कर दिया है, ठीक है, अभी एक्टिवेट हो रहा है, ओके डन। तो यहां पर हमने इसको एक्टिवेट भी कर दिया, तो हमारा जो काम है ये दोनों हो गया। अब आप देख सकते हो ऊपर आपको एक एक्स्ट्रा ऑप्शन मिल रहा है परफॉर्मेंस के नाम से, ठीक है, W3 लिखा हुआ आ रहा है, ये लोगो है, ठीक है। अब आपको कभी भी कैशे क्लियर करना हो तो आप सिंपली यहां पर जाना और पर्ज ऑल कैशेस पे आप क्लिक कर सकते हो, ठीक है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके वेबसाइट का जो कैशे है वो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आपका वेबसाइट आप कुछ भी नया डिजाइन करते हो तो वो डिजाइन अगर अपडेट नहीं होता है कभी भी तो वो कैशे की प्रॉब्लम की वजह से होता है। तो आप सिंपली परफॉर्मेंस पे जाना और पर्ज ऑल कैशेस पे आप क्लिक कर देना और ये कैशे क्लियर कर देगा, और उसके बाद आपका जो भी अपडेशन होगा, जो लेटेस्ट वर्जन होगा आपकी साइट का, वो आपको दिखने लग जाएगा, ठीक है। आ, अब बात करते हैं थोड़ा सा और इसके सेटिंग्स वगैरह के बारे में हम यहाँ पे बात कर लेंगे, ठीक है। तो अभी सबसे पहले हम जाएंगे यहाँ पर परफॉर्मेंस में क्लिक कर देंगे और ठीक है, अब हम इस पेज पे आ चुके हैं। अब यहाँ पर आपको बहुत सारी चीजें जो है यहाँ पे देखने को मिले। सबसे पहले वेलकम पेज है और यहाँ पर आपको पूछ रहे हैं by allowing us to us to collect data About how W three cache is use we can improve our, तो आप जो फीचर्स वगैरह है वो आप ये लोग आपके साइट के लिए इसको सेटअप करने वाले हैं। कुल मिला कहने का मतलब ये है कि साइट के लिए ये सेटअप कर देगा और आपकी साइट में क्या क्या चीजों की जरूरत है, क्या क्या आपके एक्सरसाइज, ये खुद समझ लेगा ये। तो हम एक्सेप्ट पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। अब आपको एक गाइड यहाँ मिलता है, आप चाहो तो इस गाइड पे देख सकते हो, नहीं तो आप सिंपली जो है आगे बढ़ सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर हम नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। आप टेस्ट पेज कैशे आप इसको टेस्ट कर सकते हो, ठीक है। और इसके अलावा आप यहाँ पे चलिए देख लेते हैं measuring time to first byte, ये क्या टाइम टू टाइम अपडेट होता रहता है, ठीक है। पहले अगर आपने कुछ देखा होगा तो वैसा आप नहीं होगा, ठीक है। ये टाइम टू अपडेट होता रहता है और नए नए फीचर्स इसमें आते जाते हैं, ठीक है। जब मैंने last time W three total cache का यूज किया था, सब सेटअप किया था, तब ऐसा इसका पूरा नहीं था, मतलब जो इसका इंटरफेस है वो ऐसा नहीं था। अब ये चीज अपडेट हो गई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो 94% जो है यहाँ पे ऑप्टिमाइज, ये टाइम का ऑप्टिमाइजेशन यहाँ पे हो सकता है। और डिस्क आप देख सकते हो रिकमेंडेड है, ये 98 के भी यहाँ पे हो सकता है, ठीक है। चलिए अब हम इसको नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। डेटाबेस कैशे, टेस्ट डेटाबेस कैशे, हम कैशे को भी हम यहाँ पे टेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। और इसके अलावा हम यहाँ पे ऑब्जेक्ट कैशे, सब चीजों को हम यहाँ से टेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये हमारा टेस्ट करने का काम है। बाकी अगर हम देखें इसके डैशबोर्ड पे अगर हम जाते हैं, ठीक है, ये डैशबोर्ड था और अभी हम देख सकते हैं जनरल सेटिंग्स, ये लेफ्ट साइड में आपको वो सारी चीजें यहाँ पे देखने को मिल जाती है, ठीक है, जो कि हमें एक सीडीएन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। मिनीफाई कर, अगर आपको कुछ मिनीफाई करना है तो वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो ये सारी जो चीजें हैं वो आपको मिल जाता है। अभी हम क्या करेंगे, एक बार के लिए स्किप कर देंगे इन सब चीजों को, हमें एक बार स्किप करना है, ठीक है। तो हमने इन सभी चीजों को स्किप कर दिया है ताकि हम आगे बढ़ पाए। अब पेज कैशे पे आ गए। अब यहाँ पर आपको क्या क्या चीजों का कैशे क्लियर करना है, यहाँ पे आपको सेटिंग करनी होती है। तो कैशे पोस्ट पेज आपको अगर करना है तो आप इसे ऑन रख सकते हो, नहीं तो ऑफ कर सकते हो। मेनली जो हमें करना होता है वो डेफिनेटली कैशे पोस्ट पेज का ही हमें करना होता है, क्योंकि पोस्ट ही तो एक चीज होती है जो आपके साइट पे सबसे ज्यादा अपडेट होती रहती है, है ना। तो इसमें आपको करना ही करना, डोंट कैशे फ्रंट पेज, ठीक है। अगर आपको फ्रंट पेज का कैशे नहीं रखना तो आप सेलेक्ट कर सकते हो, लेकिन अपने केस में अपन को फ्रंट पेज जो है उसमें भी अपडेशन होते रहते हैं, तो हम चाहते हैं कि उसका कैशे जो है क्लियर करता रहे। कैशे फीड्स ये भी आप कर सकते हो। कैशे एसएसएल रिक्वेस्ट, तो ये हमें ऑन रखना है। देखो यहाँ पर डोंट दिखा हुआ है, इसीलिए हम इसे ऑन नहीं रख रहे हैं, ठीक है। अगर डोंट नहीं होता हम इसे ऑन रखते हैं। और ये वाला चीज है इसको हम इनेबल कर सकते हैं, या फिर आप चाहो तो नहीं भी रख सकते हो, ठीक है। और डोंट कैशे पेजेस और लॉग्ड इन यूजर्स, ठीक है। अब ये जो चीज है ना, ये आपके ऊपर है, आप रखना चाहते हो तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है। लॉग्ड इन यूजर्स के लिए होता है, तो हम चाहो तो चाहे तो इसको ऑफ भी कर सकते हैं। कैशे एलियास होस्ट नेम्स नहीं, इसको हमें कुछ भी नहीं करना है। कैशे पीरियड, इसमें हमें कोई चेंजेस नहीं करना है। और यहाँ पर वो सारे पेजेस है जिस पर आपको पर जब भी आप इस पे पर्ज पे क्लिक करते हो, मैंने आपको क्या कहा था पर्ज ऑल कैशेस, जब इस पे क्लिक करते हो तो कहाँ कहाँ इसका इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो जो पेजेस में इसका इफेक्ट चाहिए वो हम कर सकते हैं। Comment pages, author pages, terms, ठीक है, टर्म्स तो हमें नहीं चाहिए, author feeds, comment feed, daily archive pages, monthly archive pages और ईयरली आर्चीव पेजेस में, और फ्रंट पेज पे भी हमें चाहिए, ठीक है। तो ये सब चीजें हमको ऑन कर देना है।
ये दो चीजें जो है आपको करने की जरूरत नहीं है, तो हम इसको छोड़ देंगे। और यहाँ पर पर्ज लिमिट टेन है, आप इस लिमिट को चेंज कर सकते हो, हालांकि इससे ज्यादा की रिक्वायरमेंट होती नहीं है। और यहाँ पर हमें थोड़े से और चीजें देखने को, इसके अंदर हमें कोई भी चेंजेस करने नहीं है। और ये सब जब कर लेते हो आप, उसके बाद आपको सेव सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है, ठीक है। ये हमारा पहला काम हो चुका है। अब मिनीफाई पे चले जाएंगे। देखो कैशे का सेटिंग तो हमने कर लिया है यहाँ पे, अब हमें मिनीफाई का जो ऑप्शन है, अब ये मिनीफाई का काम करना कैशे का काम नहीं होता, एक कैशे प्लगइन का काम नहीं होता, ये, ये उन प्लगइन्स का काम होता है जैसे कि अगर हम ऑटो ऑप्टिमाइज की बात कर ले, डब्ल्यूपी रॉकेट की बात कर ले, ठीक है, तो इन सारे प्लगइन्स का काम होता है। लेकिन ये फीचर भी आपको Total Cache में मिल जाता है। इससे क्या होगा कि आपको बहुत सारे प्लगइन्स का यूज नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये अच्छा मिनीफाई करता क्या है, आपके वेबसाइट के अंदर H T M L, C S S, JavaScript के जो कोड होते हैं उसको मिनीफाई कर देता है, और मिनीफाई करने से आपकी वेबसाइट की पेज लोड स्पीड जो है वो अच्छी हो जाती है, ठीक है। इससे आपके वेबसाइट का टोटल ऑप्टिमाइजेशन जो होता है वो सुधर जाता है। तो इसलिए अभी H T M L minify settings आप चाहो तो इनेबल कर सकते हो, ठीक है। इसको इनेबल करना है, जे एस का ऑलरेडी इनेबल्ड है, यानी कि जावास्क्रिप्ट इनेबल्ड है, सी एस एस का भी पहले से ही इनेबल्ड है, ठीक, ठीक है। तो ये चीज भी आपको कर देना और उसके बाद सेव सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है, ठीक है। और अब इसके बाद आपके पास यहाँ पे ऑप्शन आया था ऑब्जेक्ट कैशे, ब्राउजर कैशे, कैशे ग्रुप, सीडीएन और फैक्ट। तो अब हम एक बार डेटाबेस कैशे में चले जाएंगे। डेटाबेस कैशे के अंदर आपको कुछ भी यहाँ पे चेंजेस नहीं करना है, क्योंकि जो चेंजेस यहाँ पे चाहिए वो सब ऑलरेडी यहाँ पे किया हुआ है, ठीक है। और इसके बाद ऑब्जेक्ट कैशे है, ठीक है। ऑब्जेक्ट कैशे के अंदर आप देख सकते हो यहाँ पर आपको सेकंड्स और ये सब टाइमिंग यहाँ पे जो है दिखा देता है, ठीक है। तो enable caching for WP admin request, ये जो चीज है आप चाहो तो ऑन रख सकते हो, लेकिन ये डब्ल्यूपी एडमिन है, यानी कि आपके लिए अप्लाई होता है ये, ठीक है। तो आपके केस में ये आप अगर नहीं भी रखोगे चलेगा, लेकिन जो बाकी यूजर्स है, ठीक है, उन लोगों के लिए इसको ऑन रखना कोई जरूरी नहीं है, तो इसलिए हम फिलहाल के लिए इसको ऑन नहीं करेंगे, ठीक है। और फिर ब्राउजर कैशे आ जाता है, तो हम एक बार इसको लीव कर देंगे, इसके अंदर कोई भी चेंज हमें करना नहीं है। Set last modify header, set expiry expires header, और ये सब चीजें जो होता है ना, ये आपको एक नॉर्मल यूजर को ये सब चीजें करने की जरूरत नहीं होती है, ठीक है। तो इसीलिए हम इसके अंदर भी कोई चेंजेस नहीं करेंगे। मेनली हमें जो चेंज करना था वो सिर्फ और सिर्फ जो पेज कैशे वाला पेज था वो W3 Total Cache का मेन पेज है, और मिनीफाई आप चाहो तो कर सकते हो, ठीक है, नहीं चाहो तो आप इसे छोड़ सकते हो, और इसके अलावा कोई भी चीजें यहाँ पे रिक्वायर्ड नहीं होती है, ठीक है। इसके बाद आता है सीडीएन। सीडीएन के अंदर ऑटोमेटिक जो सेटिंग्स आपको चाहिए होता है वो सब कुछ यहाँ पे ऑलरेडी दे रखा होता है। कभी भी आपको कुछ करना होता है, सीडीएन को कंप्लीटली आपको पर्ज करना है तो आप यहाँ पर आके कंप्लीटली इसको पर्ज कर सकते हो। पर्ज मतलब क्लियर करना, ठीक है, ये चीज होती है। तो ये सब कुछ हमने यहाँ पर ऑलरेडी ऑन कर रखा। ओनली पर्ज सीडीएन मैनुअली, ठीक है, हम इसे मैनुअली ही पर्ज करना चाहते हैं तो हम इसको ऑन रख देंगे, ठीक है। सीडीएन को पर्ज करने का मतलब ये होता है, सीडीएन क्या करता है, आपकी वेबसाइट के कैशे को बहुत सारे सर्वर्स पर स्टोर करता है ताकि आपकी वेबसाइट हर लोकेशन पे एक ही जैसी अच्छी खासी स्पीड से चालू हो जाए। मतलब जो है रिक्वेस्ट जो है भेजता है। मान लो कि आपका जो सर्वर है, आपने जो होस्टिंग लिया है उसका सर्वर बैंगलोर में है और आप बैठे हो कश्मीर में, तो बैंगलोर और कश्मीर में बहुत डिफरेंस होता है, मतलब बहुत दूरी है यहाँ पे। तो यहाँ पर क्या करेगा कि सीडीएन कर लेगा कि कश्मीर के सबसे नजदीकी सर्वर पे आपकी वेबसाइट का कैशे रख देगा, जिसकी वजह से होगा ये कि जब भी कोई बंदा कश्मीर से आपकी वेबसाइट को ओपन करने की कोशिश करेगा, ठीक है, तो उसको बैंगलोर तक रिक्वेस्ट नहीं जाएगी। वो जब अपने लैपटॉप में आपकी वेबसाइट को ओपन करने की कोशिश करेगा तो जो रिक्वेस्ट है वो बैंगलोर नहीं जाएगी, कश्मीर के नजदीकी सर्वर में जहां पर भी आपकी वेबसाइट का कैशे पड़ा होगा वहां से उस वेबसाइट को उठा के डिस्प्ले करा दिया जाएगा। तो उस चीज को क्लियर करना या ना करना ये आपके हाथ में होना चाहिए। अगर वो ऑटोमेटिक क्लियर होता रहा तो उसमें क्या दिक्कत ये आएगी कि आपकी रिक्वेस्ट एक बार वापस बैंगलोर जाएगी, ठीक है, फर्स्ट टाइम जब भी कोई यूजर हो बैंगलोर जाएगी, तो वो चीज आपके कंट्रोल में होना चाहिए। तो हम ओनली पर सीडीएन मैनुअली पे सेव सेटिंग्स पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो ये चीज आपको यहाँ पे करनी है बस, इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना। हमने सारी चीजें कर दी। अब हम जब भी पर्ज करेंगे तो जो जो चीजें हमने यहाँ पे सेटिंग में किया था पेज कैशे पे, ठीक है, जो जो हमने यहाँ पे सेट कर दिया था, जैसे ये सारे पेजेस, इन सभी पेजेस में से कैशे को क्लियर कर दिया जाएगा। तो मेन सेटिंग आपको सिर्फ और सिर्फ पेज कैशे पे करना है। मिनीफाई पे आप करना चाहो तो कर सकते हो, हालांकि कोई सजेस्ट नहीं करूंगा मैं, कोई ज्यादा जरूरी है नहीं। आप इसके लिए चाहो तो आप दूसरा प्लगइन भी यूज कर सकते हो। मैं रिकमेंड करूंगा कि आप ऑटो ऑप्टिमाइज प्लगइन यूज करो इस चीज के लिए, ठीक है, क्योंकि वो बेटर करेगा W3 total cache से बेटर। W3 total cache का मेन काम होता है कैशे क्लियर करना, ठीक है, और कैशे पर पूरा कंट्रोल करना, ये W3 total cache का काम है। मिनीफाई वगैरह करने में एक जो एक्सपर्ट है वो ऑटो ऑप्टिमाइज है, या फिर हम कह सकते हैं इमेजिफाई है, ठीक है, और लेजी लोड, ये सब जो काम करता है, ठीक है, वो सब कुछ करने के लिए दूसरे बहुत सारे प्लगइन है, ठीक है, ए थ्री लेजी लोड, ये सारे प्लगइन जो है ये काम ज्यादा बेटर कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से आपको कैशे के लिए सिर्फ Total Cache यूज करना है और बाकी सारे काम के लिए आप दूसरा प्लगइन यूज कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए, तो ये था complete setting W3 total cache का। तो आप ये सब चीजें हमेशा इन सारी सेटिंग, जब भी आप W3 total cache का किसी भी वेबसाइट पे यूज करते हो तो आपको ये सारी सेटिंग्स ऑन कर देनी है, और उसके बाद कुछ भी आप ऑन करते हो उसके बाद आपको सेव सेटिंग पे क्लिक कर देना है, ठीक है। और जब भी अपने साइट पे सारा काम कर लेते हो और उसके बाद एक बार आपको अपने साइट पे जो कैश है उसको पर्ज कर देना है, ठीक है, ताकि आपके वेबसाइट का जो लेटेस्ट वर्जन है वो सभी यूजर्स को नजर आए। ओके गाइस, तो ये था complete video W3 total cache का। ये मैं कहूंगा कि ये सबसे बेस्ट प्लगइन है। अगर आप कैशे के लिए कोई प्लगइन यूज कर रहे हो तो मेरे हिसाब से ये सबसे बेस्ट प्लगइन है। नहीं तो कैशे क्लियर करने के लिए बहुत सारी जो होस्टिंग कंपनीज है वो भी आपको कैशे क्लियर करने के ऑप्शंस दे देते हैं अपने पैनल के अंदर, तो आप वो भी यूज कर सकते हो, ठीक है। लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा कि आपको सभी चीज अगर एक ही जगह चाहिए तो आप ये प्लगइन के साथ जा सकते हो। सो गाइज, ये था कंप्लीट वीडियो। अगर आपको कोई भी डाउट है तो हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को वीडियो को लाइक जरूर कर दे, और वेब होस्टिंग का 90% का डिस्काउंट लिंक, और आप अगर कोई Premium Themes या प्लगइन लेना चाहते हो तो इसका भी डिस्काउंट लिंक, दोनों आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और जो नेक्स्ट वीडियो हमारा अपलोड होने वाला है डब्ल्यू पी फास्टेस्ट कैशे का, उस वीडियो का भी लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आपको होस्टिंग कैसे परचेस करना वो अगर आपको नहीं पता है तो आप यूट्यूब पे लिख सकते हो how to buy web hosting from Verpex और आपको ये वीडियो मिल जाएगा। इस वीडियो को देख सकते हो और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको डिस्काउंट लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके आप अपना होस्टिंग परचेस कर सकते हो। तो गाइज आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा और पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मैं नेक्स्ट कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।